दोस्तों कैसे है आप आज की वीडियो में मैं आपको एक बूस्टर मॉड्यूल की मदद से LED टेस्टर बनाना सिखाऊंगा आप इससे किसी भी LED को असानी से चेक कर सकते हैं भले वो 3W की हो 9W की हो 12W की हो 15W की हो या फिर TV के अंदर LED TV के अंदर लगने वाली LED स्ट्रिप कर रहा हो सभी की LEDs को आप इसे चेक कर सकते हैं बहुत ही सिंपल और बहुत ही आसान तरीके से जी हां एक 100 या फिर 500 रुपी के आप बूस्टर मॉड्यूल की मदद से इतना सारा काम कर सकते हैं बस इसके लिए एक बूस्टर मॉड्यूल प्लस आपको एक बैटरी की ज़रूरत पड़ेगी जो 3.7V की होती है यहां पर मैंने लोड को मैंटेन करने के लिए दो बैटरी को पैरलल पर लगाए गया है लेकिन आउटपुट यह आपको 3.7V ही देगा आप इसमें एक बैटरी भी जोड़ सकते हैं अगर वो बैटरी 2000 मिली एंपेर के आसपास की है तो ज्यादा मिली एंपेर की या फिर ज उसको पर्चेस कर लिजीगा और एक छोटी सी चीच की और जरूरत पड़ेगी यहां पर आपने आउटपुट में दो बायर लगानी पड़ेगी मैंने अपनी सुविधा के लिए यहां पर खराब मल्टिमेटर के प्रोप्स को इस तरीके से अलग कर लिए हैं और यहां पर इसके connection और और इससे मैंने काफी सारी चीजें amplifier भी चलाया है booster module से यानि कि 3V की बैटरी से मैंने 12V का amplifier भी चलाया है आपने वह वीडियो नहीं देखा है तो जरूर देख लेना लेकिन इस वीडियो के बात अब यहां पर लिए इसके connection है इस वीडियो में भी आपको बता द कर ले रहा है और देखिए यह जो यहां पर आपको potentiometer type का दिख जाता ना इस screw को घुमा कर आप voltage को बढ़ा या फिर घटा सकते हैं आपको जितना voltage यह आप इससे set कर सकते हैं totally मैंने उस वीडियो में बता है लेकिन यहां पर भी आप सीख सकते हैं अब यहां पर battery के हम connection कर लेता हो इस सदीके से तो plus के साथ plus हम connect करते हैं और minus के साथ minus को connect कर लेंगे चलिए यहां पर मैंने battery को इसके साथ connect कर लिया अभी आप आपको output voltage चेक करवा देगा तो multimeter को हमने 20 की range पर रखना है और इस चीज आपको बता तो इसमें maximum आपको 40V तक output यहां देगा अगर अभी यह output दे रहे हमारा 3.4 volt अभी यहां पर हम इसको anti clock घुमाएंगे तो इसकी voltage बढ़ेगी चलिए 2-3-4-5 round मैंने इसको घुमा दिया है अभी इसकी output हम चेक करते हैं अभी कितना मिल रही है अभी इसकी output लगबग 7 volt के something मिल रही है अभी एक दो बार और इसको घुमात हूं देखते कितना वोल्ट अभी output मिल रहा है अभी हमें 10 वोल्ट मिल रहा है इस तरीके से आपने घुमाते जाना इसकी voltage आपको maximum 40 वोल्ट तक मिलेगी अभी यहां पर यह जितनी भी LED है हमें नहीं पता है कि कितने वोल्ट की हैं लेकिन एक और मैथेड हमारे पास है LED को कितने वोल्ट की LED है और कितने बाटकी है इस पर एक डिटेल वीडियो में बनाया है अगर आप डिटेल से जानना चाते हैं तो उस वीडियो को भी जरूर देख लीजेगा लेकिन यहां पर आपको मैसे टेस्ट करने का तरीका बताने वाला हूँ अब यहां पर सबसे पहले इसकी हम वोल्टेज को लगबग 3.5 या फिर 4 वोल्ट के सम्थिंग रखेंगे इसकी आउटपूट वोल्टेज को क्योंकि जो LED होती है मिनिमम 3 वोल्ट के सम्थिंग की होती है और मैक्जिमम वो कितनी भी हो सकती है अब TV के जिस स्ट्रिप है इसमें पता नहीं कितने वोल करें तो जितने मैं था पहले उत्रे में हम CET कर लेते हैं अब देखते हैं हपर कितना वोल्ट यहा पर सेट हुआ है तो 7 वोल्ट के सम्थिंग है चलिए इसको इस तरीके से मैं करें लेकिन यहाँ पर फलिए शि estaris की धेkem नहीं शुपा रहे है इसलिए मैं चलिए बसकी हो तरेकिना उससे यहां पर हमने शोल्ट्रिंग मार देना है आउपट में नेगेटिव में लेडा function कर लेंका हिस्तरीक ना अब यही प्रोब्स हमारी led को टैश्च करने में काम देने कि यह देखिएगा यह हमारी सूर्टिंग हो चुकी है अब यहाँ पर हमें वूल्टेस मिलेंगी यहाँ पर याद रखे इनको टेच नहीं करना वरना होगा क्या वरना आपका उस्ट मोडियूल शौर्ट हो सकता है या फिर खराब हों चाहिको मुझे नई पता कि सौर्ट होगा या फिर खराब होगा लेकिन हो सकता है तो अब चलिए LED के हम testing करना start करते हैं हम start करेंगे यहाँ पर टीवी वाले को हम अभी side रखते हैं इसको हम थोड़े दिन में करेंगे सबसे पहले छोटी छोटी LED को हम निफटा लेते हैं अब यहाँ पर सबसे पहले हम इसकी LED को check करेंगे यहाँ पर आपको बता दू वैसे तो मैं मुझे पता है इसमें कितने वोल्ट की लगती है लगबग 3 वोल्ट के something की DOV में मिलती है चलिए हम इसको check करते हैं कि अभी हमने 3.5 वोल्ट के something voltage set करी है तो यहाँ पर देखिए इस वाली LED को हम मल्टी मेटर से भी check कर सकते हैं क्योंकि इसमें 3 वोल्ट के LED होती है और मल्टी मेटर से आप मल्टी मेटर को बजर की range पर रखे भी आप 3 वोल्ट के LED चेक कर सकते हैं यह आप याद रखेगा इस तरीके से यह देखिए ध्यान देंगे यह देखिए फटा फटा से हम इसको check करते रहेंगे जो LED नहीं चलेगे समझ लीजिए वो LED खराब है तो यह देखिए इस तरीके से एक सेकंड एक सेकंड इसमें मेरे ख्याल से सीरीज में इस तरीके से उल्टा सुला करेक्टी है इससे नहीं चली dispいき एक यилась जल सकती है एक सेकंड यह फिर हो सकता है इसमें LED घराब हो कुछ इस तरीके से भी लगई मिलती है सीरीज में इस तरीके से एक पोजिशन में जर्ते भी सीधी है तो इसमें में भी सीधी वाली हो सकती है तो इस तरीके से आप LED को चेके, जो नहीं चलती है, वो खराब है, उसको उठा के आप साइड कीजिए, इस तरीके से यह प्लस मैनेस ही है, प्लस इस तरफ को है, मैनेस इस तरफ को है, इस तरीके से आप फाइंड करते हुए चलते हैं, जो LED नहीं चलती है, तो LED आपकी फिर मैंने वीडियो को ब्ल्ब को रिप्लेसके लाता समझ भी खरते हैं टो सो्टिक है इसी के फिर elementum करते होई चलते रहे हैं अब यहां पर बात आती है इनकी तो देखिए आपको मैं बता दू जो MCPCB होती है उसमें आपको ज्यादतर 6V या फिर 9V या फिर 12V की ही LED बल्ब देखने के लिए मिलते हैं अब यहां पर आपको मैं बता दू सबसे पहले आपने इस तरीके से चेक करना है यह देखिए यह देखिए यह नहीं जला यह बिल्कुल नई MCPCB मैं हाँ पर दिखा रहा हूँ और जब भी LED खराब होता है नहीं सिर्फ एक खराब होती है सारी के सारी नहीं खराब होती है सब सीरीज में कनेक्टेड होती है सीरीज में कोई एक बल्ब खराब होता है तो सारी सीरीज जलना बंद कर देती है अब मैं आपको बता देता हूं हाँ पहचान की भी बता देता हूं अगर पहचान आपने करनी है तो किसी एक LED को पर हलका सा एक काला डॉट होगा समझ लेजिए वो खराब है तो चलिए इस तर बढ़ा असा वटेज बढ़ाके 6 वोल्ट के सम्थिंग में इसको रखेंगे तो चलिए मैं यहां पर आपको सबसे बहले दिखाता हूं इसको हम किस तरीकी से रखेंगे 6 वोल्ट पे तो पहले मैं इसकी वोल्टेज को इस तरीकी से सेट कर लेता हूं sorry ताकि हम accurate voltage वोहां प सेट करेंगे देखे। 6V पे सेट करेंगे। 6mm से ज्याधा नहीं करना है वरना LED कराब हो सकती है 6mm गम क्यों हुई तो देखे। 6V के समधिंग में इसको मैंने देखे सेट कर लिया है। अब यहां पर इस LED को हम चेक करेंगे। अगर 6 में नहीं चला तो फिर हम 9V पे इसको सेट करेंगे अभी हम इसको ऐसे चेक कर लेते हैं तो यहां पर यह 6 पे चल गया है इसका मतब यह 6V की LED है तो इससे आप वोल्टेज भी पता कर सकते हैं इसको सेट कीजिए अगर 9V पे नहीं चलती है तो फिर आप 12V पे सेट कीजिए तो फिर आप 15 नहीं तो उसके आप बढ़के 20-22 ऐसे कर सकते हैं लगबग आपको बूस्टर मॉडियों से 40V आउटबट मिलती है I hope कि आपको थोड़ा-थोला समझ में आ रहा होगा पूरा समझ माहा रहा तो लाइक कर दो, अगर थोड़ा-थोड़ा समझ माहा रहा हो, तो comment कर दो अपना confusion, मैं clear कर दूँगा अगली वीडियो पर, चलिए, तो इस तरीके से सभी LEDs को आप चेक कर सकते हैं, फटा-फट से, इसमें सभी LEDs मिल्कुल OK है, अब यहाँ पर भी होई, वैसे तो मुझे पता है कि इसकी voltage कैसे देखी जाती है, लेकिन आपको नहीं पता है, तो आपको voltage set कर नहीं है, फिर अब आपने इसको check करना है, तो आप सबसे पहले इस module की voltage को 3 पे set कीजिए, अगर आपने 6 पे set किया है, या फिर 9 पे set किया है, अगर आपकी यह panel आपका 3 वोल्ट का है, और आपने इसको set किया है, 9 वोल्ट पे, तो ज्यादा voltage जाने के वज़े से आपका खराब हो सकता है, इसलिए आपको पहले बता दे रहा हूँ, इसकी voltage आप minimum 3 वोल्ट कर लीजे पहले, तो यह आपर 6 वोल्ट मैंने किया है, और मुझे पता है कि यह ज्याद अब मैं इस वोल्ट की voltage को 9 वोल्ट पे set करूँगा, यानि कि 9 वोल्ट पे set कर लूगा, तो इस तरीकी से मुझे बार-बार पकरना पड़ रहा है, आपके पास कोई और चिम्टी बगर हो, तो उसको दबा के कर सकते हैं, मेरी वीडियोज थोड़ा सा लंबी होती है, काफी करके देखेंगे, तो आपको knowledge उतना नहीं मिल पाएगा, तो चलिए अब इसकी voltage को 9 पे set कर लेते हैं, फटावट से, थोड़ा सा प्रोब्लम भी हो रहा है, मुझे इसको पकड़ने में, 7 पे आ गया है, and 8 and 9, चलिए 9, तो कोई बात ही 9 वोल्ट पे इसकी voltage को मैंने set कर लि हैं, तो चलिए, फटावट से हम इसकी LED को check करते हैं, देखें, चल गई है, तो यहाँ पर यह चल गई है, तो 9 वोल्ट से चलती है, पहले हमने 3 वोल्ट से ही check करना है, 3 वोल्ट से नहीं चलती है, तो फिर हम 6, 6 नहीं तो फिर 9, अगर डाइट हम 9 दे तो हो सकता है, अब हम इसको इस तरीके से करेंगी, यह चलेगी, एक सेकंड, यह नहीं चली, इसका मतलब यह खराब है, जो नहीं चलती है वो खराब है, यह चल रही, थोड़ा समय है, और काफी ब्रैट हो और आप में चमक रही है, तो थोड़ा-थोड़ा देर के लिए मुझे यह तो य यह जल गी, यह जल गी, तो इस तरीके से सभी चेक करनी है, और इस से यह भी पता चलता है, कि यह जो LED हमारी 9V से ओपरेट होती है, सिर्थ 1 LED 9V से ओपरेट होती है, दो चीजे शीखने के दिनी एक तो यहाँ पर यह हमारी ct कैसे होती है और led दूसरा कितने वोल्ट से ऑपरेट होती है इस यह अइन वोल्ट आपरेट हो रही है यह था यह 3ごल्ट आपरेट हो रहे इस तर皱ी के से हमने चेक अना है अब यहां पर यह जो colorful या फिर multi color डियो भी multi color नहीं है इसमें जो LED लगी भी है वो भी 9V से या फिर 6V से operate होता है हम 9V पर इसको चेक करें कि मुझे पुदा ही 9V पर operate होती है तो इस तरीके से हम इसको चेक करेंगे तो यहां पर यह नहीं जला हो सकता है यहां पर यह कर दिखाता हूँ तो यहाँ पर 11 वर्ट सेट तो अब हाते हैं वह सहित्भू है करते हैं तो वह गाल श ак princess ryaa kis hasono Karen as much और ference अब ये द्मिविनी चल रहा है इसका मतब मुझे और वोल्टेज बडहानी planning पड़ सकती है कि ऑ हार वोल्टेज मुझे मुझे बदानी पढ़ सकती है बढ़ा के मैं क्यों ना 15 कर लूँ चलिए इसको 15 कर लेते हैं तो यहाँ पर मैंने 15 वोल्ट इसको सेट कर लिया है चलिए अब देखते हैं 15 पर यह चल पाता है यह फिर यह फिर मुझे और भी बढ़ाना पढ़ सकता अगर इसमें नहीं चला तो तो देखिए 15 से और बढ़ाना पढ़ सकता है थोड़ा थोड़ा जल गया है मुझे इसका मतलब इसमें 16 या फिर 17 वोल्ट सेट करना पढ़ सकता है चलिए एक दो राउंड घुमा देता हूं तो 16-17 पर लगबग चला जाएगा हो सकता है कि अब चल जाए तो इस तरीके से हम इस देखिए अब चल गया तो यहां पर लगबग यह कितने वोल्ट से थोड़ा सा और बढ़ा जातों तक कि ब्रैटनेस की बढ़ जाए ज्यादे नहीं बढ़ना नहीं बढ़ना बढ़ना बढ़ने के बजाए यह LED खराब हो प्रों था छानीत सकती है अब ठीक है अँब भी हो सकता है इसकी ब्रैटनेस बढ़ सकती है एक लिद वाता अि इससे ज्यादा नहीं बस ठीक है अब देखते कितने वोल्ट पे लगभग मुझे लग रहा है कि 20 वोल्ट से एक LED सिर्फ चल रही है सिर्फ 20 वोल्ट के सम्थी चलिए देख लेते हैं हाँ वही 18-20 20 पे रखके थोड़ा सा बैटनेस बढ़ जाएगी और कुछ नहीं है तो लगभग ये 20 वोल्ट से ऑपरेट हो रही है हमारी एक LED मिनिममम 16 वोल्ट से और मैक्जिमम 20 वोल्ट से 16-17-18 वोल्ट में अच्छी चल रही है उसे ज्यादा मैं नहीं देना है तो लगभग ये आपका मान सकते हैं 20 वोल्ट मैक्जिमम में आपका अच्छी से नहीं करके में अच्छी से इसका मतलब ये खराब है तो इस तरीके से आपने सभी LED चेकन है इससे हमारा ये भी पता चला कि एक LED कितने वोल्ट के और ये टेस्ट भी हो गई तो चलिए इसको भी सेट कर लेता हूं और यहां पर देखिए अब इसके लिए फिर से हमें लगबग इसको हम 3 वोल्ट पे ला सकती है तो यहां पर वैसे स्ट्रिप के एक LED की वोल्ट है 3 वोल्ट यानि कि 3 वोल्ट की एक LED है तो इसमें कितने लगी विए एक ठोड़ा से मैं इसको साइट कर लेता हूं और सईसे इसको देखता हूं इसमें लगी विए 1,2,3,4,5,6 अच्छे तो 6 LED पे लगी हैं सभी स ची हूंगे तो अभी हमने जो सेट कर रहा था वो 18 वोल्ट पे ही सेट कर रहा था चलिए हम चेक कर लेते हैं चलिए हम चेक कर लेते हैं 18 वोल्ट इसको देके देखते हैं एक मिट यहाँ पर प्लस मैनस लिखने के बजाए इनने कैथोड एनोड लिखा है तो एनोड मतलब पॉस्टिव और कैथोड मतलब नेगेटिव यानि कि LED भी एक डायोड ही होता है लाइट इमिटिंग डायोड जिसे हम कहते हैं नहीं पैता है तो नोड कर लीजिए तो कैथोड की जगह पे हम नेगेटिव और एनोड की जगह पर पॉस्टिव हम लगाएंगे इस तरीके से तो LED जल रही है इसका मतलब हमारी स्ट्रिप बिल्कुल सही है पूरी LED आपको दिखा देता हूं इसमें पूरा स्ट्रिप कवर करने की कोशिश करूगा तो चलिए वैसे आपको मैं दिखा दूँगा य해 देखिए सभी LEDs हमारी जल रही एक सेक। सभी LEDs हमारी जल रही आपको मैं एक सेक। यह दिखा रहा हूँ देखे लाश्ट देखे आपको सभी LED जलते वे दिख रही होंगी तो यहाँ पर आप मान सकते हैं कि एक LED हमारी तीन या सिर चार वोल्ट की हो सकती है इसलिए हमारी अठार वोल्ट पर LED चल पड़ी तो सिर्फ आप एक LED को भी चेक कर सकते हैं और सभी LED को भी चेक कर सकते हैं हमारी इस्ट्री बिल्कुर सही थी तो सभी LED को चेक के लिए बाकि अगर कोई एक LED फ्यूज है तो उसको भी आप चेक कर सकते हैं शुरुआती में 3 वोल्ट पे मैं ले आता हूँ उसके बाद एक LED को चीक करना भी बता दूगा और हाँ वीडियो को लाइक ज़रूर कर ले न क्योंकि ऐसे वीडियो आप पूरे यूट्यूब पे नहीं मिलेगी अगर मिली है तो कमेंट कर देना मुझे नहीं पता बट पूर की LED TV पे की यही स्ट्रिप लगी होगी नहीं उन में थोड़ा से ज्यादा वोल्टेज वाली LED स्ट्रिप भी लगी होगी अगर आपकी LED स्ट्रिप मैक्सिमम 40 वोल्ट से चल जाती है तो यह बुष्ट मोडूल से चला पाएगा वरना इसके लिए आपको फिर क्या करना पड है मुझे लग रहा है कि इस पर कमेंट आ सकता है इसलिए मैंने यहां पर पहले ही मैंने क्लियर कर दिया है अगर आपकी LED स्ट्रिप 40 वोल्ट से ज्यादे बापरेट होती है तो आपने सिर्फ एक एक LED को चेक करना है उसकी LED 3 वोल्ट पे सेट करके पहले इसको 3 वोल्ट पे सेट करता हूं और सभी की सभी यहां पर चेक करवाता हूं जो हमारे छोट गए थे तो यहां पर मैंने इसको 3 वोल्ट पे सेट कर लिया है मिनिमम 3.4 वोल्ट पे रहता है अब यहां पर एक LED आपको दिखाता हूं देखिए यह आपकी 3.4 वोल्ट के समधिंगी है यह देख अगर आपके लगवक 3.4 वोल्ट और 7 वोल्ट तक की आपकी LED है तो उससे ज़ादे के लिए आपको बूस्ट करके इसका वोल्ट यह को चेक करना हूं अगर आपके पास बूस्ट का वोल्ट पता है तो उस वोल्टेश को आप मैनुली बना सकते हैं जैसे दो बैटरी आपन या फिर तो आप तीन बैटरी को जोड़के 12 वोल्ट भी बना सकते हैं तो इस तरीके से आप बूस्टर मोड्यूल ना लेके इन बैटरी को सिरीज पर कनेक्ट के आप अलग-अलग वोल्टेज निकालके भी काम कर सकते हैं बस मोड्यूल में सुभिधा हो जाती हम अलग- और वोल्ट से पूरा ही ओपरेट हो जा रहा है तो इस तरीके से यहां पर हमें देखते हैं बाकी एक LED को आप चेकरेंगे तो सभी की सभी चलेंगी आपको मैं बता दू इसमां सभी LED हमारी पैरलल पर करेक्टेड है तो यह सभी की सबी इसलिए जल रही है अब यहां पर ट इसमांदारी से उसका आंसर मैं दे दूँगा और हां एक मेरा और चैनल है जिसका नाम Tech Help & Guide है और एक मेरा व्लोगिंग के भी चैनल है यानि कि दो चैनल और हैं अगर आप उन्हें चाहें तो उनको भी सब्सक्राइब कर सकते हैं तो जो हमारा Tech Help & Guide चैनल है उसमें मोईल र गाइड सर्च कर सकते हैं थैंक यू फॉर वाचिंग इस वीडियो